दोस्तों मैं एक नई किसे के साथ फिर हाजिर हूँ और ये निया किसा है धर्म जी और अमिता बचन जी के बारे में दोस्तों आपको तो मालूम है ये दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे की बहुत ही इज़त करते हैं ये जब भी कहीं भी किसी भी प्लेट फर्म पे मिलते हैं तो एक दूसरे की बहुत इज़त करते हैं और बहुत ही गरम जोशी से आपस में मिलते हैं दोस्तों लेकिन इनके हलाद जो इनके रिष्टे हैं वो पहले एक जैसे नहीं रहे एक बार धर्म जी को अमिता बचन के बारे में एक सवाल पूछा गया था तो उस पर धर्म जी ने पहले तो ऐसे ही कनी काटली जवाब नहीं दिया लेकिन जब उनसे बार बार यही सवाल पूछा गया तो उन्होंने बहुत ही तलक जवाब दिया अमिता बचन जी के बारे में दोस्तों ये किस्से के बारे में मैं आपको बताओं तब तक किर्पिया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की गैंटी बजाना ना बूले ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो मिल सके धर्म जी और अमिता बच्चन अपने समय के काफी बड़े सूपर स्टार रहे हैं और इन्होंने बड़ी बड़ी फिल्मों में काम भी किया है इन्होंने साथ भी कुछ फिल्मों में काम किया है जिसमें राम बल राम चुपके चुपके और शोले फिल्म है दोस्तों आपको एक बात बताओं जब शोले फिलम बन रही थी तो अमिता बचन जी उसमें कहीं भी नहीं थे उस समय अमिता बचन जी की जगा शत्रुखान जी का नाम था एक बार धर्म जी ने आपकी अदालत जो टीवी प्रोग्राम आता है उसमें रजट शर्मा जी ने जब सवाल पूछा था तो धर्म जी ने ऐसे जवाब दिया था द्रखा दोस्तो आपने सुना कि ये शत्रु का रोल था जो जाय का वो चला गया अमिता बचन को जब ये शोले फिलम बनाई जा रही थी असल में इसमें जैबादरी के साथ पहले शत्रु गन सिना को कास्ट किया गया था लेकिन क्योंकि ये फिलम बन रही थी और अमिता बचन जी दर्म जी के पास गये थे और उसके बाद जैबादरी और अमिता बचन ज वो भी अमिता बचन को दी ऐसे थे धरम जी help करने वाले उन्होंने अमिता बचन के carrier को सवारने में बहुत ही help की लेकिन दोस्तों फिर ऐसा क्या हुआ की जैसे ही एक पत्रकारने स्टेज पे जब ये पूशा कि क्या आपने अमिता बचन को रोल दिया था तो धरम जी का जवा कुछ गुसे वाला था ये बात उन्होंने किसी दूसरे प्रोग्राम में किसी दूसरे प्लेट फारम पर की थी दोस्तों एक बार पंजाबी ठीवी में अमिता बच्चन जी के बारे में यही सवाल धरम जी से पूचा गया था कि क्या क्या ये बात सच है कि आपने आमिता बचन को शोले वाला सीन दिया था शत्रुगान साना का पता काट की तो धर्म जी ने पहले तो ये कनी काट के जवाब देने से मना कर दिया और बोला मुझे याद नहीं लेकिन उनसे फिर दुबारा पूछा गया लेकिन आमिता बचन तो सब जगा बोल रहे हैं ऐसा कैसे हो सकता है तो धर्म जी ने उस समय बोला कि आमिता बचन जी ने तब बोला जब वो पूरे पीक पे थे जब वो सूपर स्टार थे तो ऐसे लग रहा था जैसे वो बहुत अच्छे इंसान है वो किसी का इसान नहीं बोल रहे लोगों को लगने लगा कि आमिता बचन कितना अच्छा इंसान है उपर इतना जाके भी अभी तक ये धर्म जी का इसान नहीं बोला ये बहुत गलत बात थी मुझे इस बात का गुसा है कि उसने पहले नहीं बोला अब बोल रहा है जब वो बहुत उपर चला गया दोस्तों उसके बाद पत्रकार ने उसके आगे धर्म जी से कुछ नहीं पूछा क्योंकि उनको पता चल गया कि धर्म जी अभी गुसे में है दोस्तों आपने नहीं किसे के सुना हुआ है अब तक के लिए के प्या मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और बाई बाई बाई